हाई गैस वेलकम बैक टू मैंज चैनल आज किस वीडियो में हम सीखेंगे हम ये कौटन आइटिक कैसे बना है तो चलिए इससे स्टार्ट करते हैं ये मैंने तीन मीटर फैबरिक ली है ये हमारा डबल मैंने इसको फोल्ड कर दिया है अब इसको हमने four fold कर लिया है जिस पे हमने इसकी हाथ और इसकी गले की measurement ले ली है हमने यहां से लिया है चार इंच और लेंद है नौ इंच का और तीन इंच होड़ने के बाद हमने यहां पे साथ इंच की लंबाई ली है यह हमर तीन इंच का है और यह हमने 7 इंच कर लिया है और इसके बद जितना आपकी मर्जी उतना आप काट सकते हैं मैंने यह कट कर लिया है अब हम इस बचे कपड़े के स्लिप्स कट करेंगे देखें मैंने स्लिप्स की मिजरमेंट ले ली है यहाँ मैंने 7 इंच में मार कर दिया है हमें हमारा स्री सारे 5 इंच का चाहिए इसलिए मैंने 7 इंच लिया है इसे काटने बटने और सिलने में वो सारे 5 इंच का हो जाएगा सामने से हम फोल्डिंग मी देंगे इसलिए अब यह मैं यहाँ पर 2 इंच में मार कर दे रही हूँ अब हम इसे गोल घुमेते हुए मिला लेंगे अब हम इसे कट कर लेंगे मैंने इसे कट कर लिया है अब हम इसके आगे के साइट थोरी सी गोलाई देते हुए कट कर लेंगे मैंने इसे काट लिया है, अब हम बचे हुए कपरे के नेक की बॉर्डर कट करेंगे, इसको हमें से डो फोल्ड कर देना है, ये चार इंच का था तब दो दो इंच का हो जाएगा ये, अब हम इसे बीच से काट लेंगे, अब हिसे हमें डबल में काट लेना है, ऐसे हमारा पस चार पीसे सो जाएगी, और इसे भी हमें नीचे लगाने के लिए काट लेना है, ये हमारा पांच इंच का नीचे हमने गला रखा था, उसमें दो इंच प्लस किया, साथ इंच का हुआ, उपर वाला भी हम दो इंच बढ़ा के काट लेंगे, अब मैं इस तरह रखते हुए सिलाई लगा दूंगी, मैंने सिलाई लगा दी है, और हमारा हाथ भी रेडी है, मैंने इसके बॉर्डर पे भी सिलाई लगा दी है, हमारा फ्रंट साइड है, और यह मैंने बैक साइड इस पे रखा है, अब हमें यहाँ पे सिलाई लगा दीनी है, और हमें यहाँ पे हाफ हाफ हिंच की प्लेटिंग बठा दीनी है, मैंने प्लेटिंग बठा दी है, अब हमें इसको अंदर की तरफ से फोल्ड कर लेना है और यहां पे भी सिलाई लगा देनी है देखिए हमारा बैक और फ्रण का दोनों पार्ट बन के रेडी है देखिए हमारी प्लेटिंग्स कितनी अच्छी आई है मैंने इसको पीछे पलटते हुए सिलाई लगा दिया है अब हम इसके कंदे दोनों जोड लेंगे और हाथों को भी जोड देंगे मैंने जोड दिया है अब हम यहां पे सिलाई लगा देंगे और उसके नीचे भी एक इंच मोड लेंगे देखे ये हमारे 90 बन के रेडी है ये कितनी अच्छी लग रही है और उसकी प्लेटिंग में बहुत अच्छी बने है अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्स्क्राइब करना ना भूले और बेल आइकन को प्रेस करें मेरे लेटिस्ट अपडेट के लिए थैंक्स पूर वाचिंग